हेलो दोस्तों का दुनिया में एबा फिर से आपका स्वागत है दोस्तों हुंड़ेई वेन्यू जो भी 2022 में फेसलिफ्ट लाउंच हुई है उसका S या फिर उससे उपर वाला वेरेंड मान लीजे आप S यूस कर रहे हैं या फिर S O, S Plus, S X या फिर S X O इन सभी गाड़ियों में दोस्तों Digital Meter दिया है Digital Meter में दोस्तों बहुत सारी Informations दे रखी है कई बार होता है हमें सारी चीजे पता होती है और कई बार होता है कि हमें कुछ चीजे पता है या फिर कुछ चीजे नहीं पता है तो जो ची नहीं पता होती है उसका क्या benefit है हम नहीं समझ पाते हैं दोस्तो मेरा आज का ही वीडियो आपको बताएगा Hyundai Venue S onwards में जो ये digital meter आ रहा है उसमें कौन-कौन सी information आती है वो information किस तरीके से आपको benefit डे सकती है सारी चीजे अपने इस वीडियो में करेंगे discuss दोस्तो वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप अपनी गाली के किसी भी spare part को purchase करने की सोच रहे है तो घर बैटे ही आप order कर सकते हैं budmo.com से जहाँ पे दोस्तो online spare part company budmo.com पे genuine spare part, genuine price पे मिलते है continuous delivery pan India shipping provide की जाती है budmo.com पे कैसे spare part को purchase करना है इसका process भी समझ लीजे model and year से select करिए search part पे जब क्लिक करेंगे तो list आजाएगी यहां से आप purchase कर सकते हैं इसके लावा इसमें OEM catalog भी दिया हुआ है जहां पे categories बनी है इन category में जब आप click करेंगे तो chart open हो जाएगा chart से आप अपने desire spare part को select कर लीजे और घर बैटे ही various online payment modes के तुरू purchase कर लीजे लिए उसके बाद दोबारा on करते हैं तो कुछ इस तरीके का state of charge यानि यहां पे shipping mode दिखाता है यह बता रहा है गाड़ी की battery कितनी charge है उसका यहां पे level आप check कर सकते हैं जिसको हटाने के लिए जब हम ok button को press करे रहेंगे तो यह reading हड़ जाती है इसके बाद दोस्तों यहां digital cluster में आकर हम right side से start करें तो यहां पे देखिए यह दे रखा है rpm meter की reading नीचे की तरफ चेक करेंगे तो यहां पे आप चेक कर सकते हैं engine temperature को इसके लाबा left hand side पे यहां पे देखिए तो यह fuel cost level दिखाएगा और इधर की तरफ digital speed आएगी plus center पे यहां पे multi information display दिया हुआ है जि नी fuel के साब से किती दूता गाली जा सकती है उसकी reading यहां पे सो करेगा नीचे की तरफ outside atmospheric temperature दिखा रहा है और total car किती चली है वो बता रहा है बाकी यहां पे जो center पे information से उसको बताते हैं अभी एक मिट बाद क्योंकि यहां पे आपको एक चीज़ और दिखाना चाहूंगा क तो कुछ इस तरीके कि यहां पे जो यह lights है यह इसके जो bars है यह बढ़ते हुए देखिए आप यहां पे notice कर रहे होंगे आप चलीए बात करते हैं इसके drive info में क्या-क्या information मिल जाती है तो देखिए सबसे उपा की तरफ यह trip meter है यानि हमने last reset reset कैसे करना होता है पहले बता देता हूँ आप अगर इस okay बटन को प्रेस करे रहेंगे तो यह जो ratings है यह reset हो जाएंगी तो last reset के बाद कितनी दूता गाली गई है वो यहां पे show करेगा उसके नीचे यह दे रखा engine running time यानि गाली का engine total कितनी दे तक start रहा है उसकी यहां पे आप timing को check कर सकते हैं और उसके नीचे यहां पे mileage show करेगा और यह जो आप 0, 10, 20, 30 देख रहे हैं यह instant mileage है यानि present पे गाली क्या mileage लिका लिए है यह regular basis पे calculate करता रहता है जिसको यहां पे show करता है और उसका जो average निकल के आता है वो यहां पे है तो हमारे लिए जो important reading है दोस्तों वो इस जगे है जो kilometer पर liter लिखा हुआ है तो उमको पता लग जाएगा गाली क्या mileage देरी है इसके बाद यहां पे जो यह team बटन है इस से मैं जब इस वाले center बटन से सको scroll करूँगा तो यह accumulated info आ गई यहां पे देखिए मैं अभी तक सको reset नहीं किया हुआ है तो यहां पे देखिए reading सो कर रहा है drive info म अब बात करते हैं तो यह drive info पे वापस आ गया अब बात करते हैं यहां पे इस बटन की जब हम इसको press करेंगे तो देखिए यहां पे user setting पार्ट पे जाएगा जिसमें कई सारी चीज़े आती है और को हम customize कर सकते हैं और यह important पार्ट है क्योंकि यहां पे लोगों को नहीं idea होता है कि इसके अंदर क्या-क्या informations है और क्या- medium low यह क्या है बताता हूँ देखिए मैं इसको जरा पहले तो मैं high पे रखता हूँ देखिए जब हम reverse gear जैसे लगाएंगे इस गाड़ी का यह देखिए जो इसके sensors हैं जो इसकी आवाज आती है उसको कितना ज्यादा यानि कितनी तेज आवाज आए उसको यह depend करती है अब हम इसको सीधे low पे कर देता हूँ तो देखिए बड़ी हलकी से आवाज सुनाई दे रही है यह देखिए यहाँ पे sound जो है इसका sensors का वो थोड़ा कम हो गया तो यहाँ पर अपने साब से आप इसको कर सकते हैं set further चलते हैं और चीजों की तरफ तो cluster पे है यहाँ पे cluster पे द तरीके से आप यहाँ पे जो भी आपको color पसंद है उस color space को रख सकते हैं फिलाल मुझे red color ज्यादा पसंद है क्योंकि ज्यादा sporty लगता है तो मैं इसको red पे चोड़ देता हूँ अब देखिए यहाँ पे wiper light display है जैसे मैं मान लीजे इसकी headlights को operate करता हूँ तो देखिए इ अब इसको change करूंगा देखिए तो यहाँ पे कोई भी display नहीं दिखाएगा तो इस तरीके से यह आपको उपर है IC road warning यानि आप इसको ऐसी जगे पे गाली को drive कर रहे हैं जहाँ पे थोड़ा सा road slippery है अगर आपने इसको on करके रखा हुआ है तो यहाँ पे warning देगा कि आप ए सारी informations मिल जाएंगी cluster के अंदर further lights पे देखते हैं तो यह देखिए illumination है अंदर की जो light की intensity है उसको आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हैं यह देखिए तो यहाँ पे अगर night के टाइम पे थोड़ा सा आपको आँखों में ज़्यादा रोशनी लग रही है मीटर की ज़्य जाएंगे बिना steering के movement के इसको बोलते हैं lane change indicator यहाँ पे flashes को आप set कर सकते हैं 753 तो यह आपके साब से जो भी आपको set करना है set कर दीजे या फिर आप चाते हैं हमें lane change indicator की ज़रुवत नहीं है तो इसको आप कर दीजे off तो फलाल इसको अच्छी चीजे on रखते हैं चलते है headline headlights time out पर चलते हैं जहां पर यह अगर इसको आपने ticker कर रखा हुआ है तो जब हम गाली को auto mode पर करेंगे और गाली को lock करेंगे तो इसकी headlights सो थोले time तक on रहेगी इसका timing approximately 30 seconds रहता है उसके बाद यह headlights बंद हो जाएंगी तो यह feature अच्छा है इसको escort function या फिर follow me home lights भी कहते ह हैं तो इस तरीके से अगर आप इसको on रखना चाहते हैं तो इसको on रखिए नहीं तो इसको आप off कर दीजे वह आपको पर है चलिए अब और चीजे चेक करते हैं तो door settings पर चलते हैं क्या क्या है auto door lock यानि enable on speed 20 को पर जैसे गाली की speed जाएगी जिसके दरवाजी के locks हैं यह अपने आप बंद हो जाएंगे तो as a safety point of view की बात है अब चाहते हैं ना बंदो मैं manually बंद करूं तो इसको कर दीजे off बट इसको on करना काफी अच्छा चीज़ है चलिए auto unlock पर जाते हैं तो key on key out यानि अगर हम गाली को बंद करते हैं और जैसे गाली की चाबी को बाहर निक convenience में देखते हैं तो यहाँ पर service intervals है तो दोस्तों यहाँ पर अपने असाब से जब service due होनी है उससाब से आप इसके intervals को set कर दीजे किलोमीटर और month और जैसे ही वो period आएगा तो गाड़ी अपने आप यहाँ पर आपको remind कराएगी कि अब आपकी service गाड़ी की due हो रही है इसक को reset कर सकते हैं चलते हैं बैक की तरफ और देखते हैं units की तरफ क्या क्या है temperature unit तो यहाँ पर celsius या centigrate कह लिए जो कि देखिए outside temperature दिखा रहा है या इससे हम Fahrenheit पर कर दें तो देखिए इस तरीके की readings Fahrenheit पर आएगी तो यह जो मैं particular गाड़ी आपको दिखा रहा हूँ यह इस venue चेंज हो जाती है तो अगेन मैं इसको जड़ा celsius पर कर देता हूँ क्योंकि मेरी habits celsius में देखने की है fuel economy units है यहाँ पर जो गाली का mileage है वो किस unit पर देखने है किलोमेटर पर लीटर यानि एक लीटर पर कितने किलोमेटर गाली चली है वो दिखाएगा या फिर आप लीटर पर 100 km यानि 100 km में कितने लीटर यूज हुआ है उस पर तो normal habit लोगों की किलोमेटर पर लीटर पर होती है इस वज़े से सेट है वागर अगर अब चाहें तो इसमें भी सेट कर सकते है तो इसमें भी सेट कर सकते है तो जो प्रेसर है उसको हम यहां से switch कर सकते हैं इन यूनि नॉर्मल आपको बता दूँ जो हम लोग बूलते हैं हमारी गाली में 33 हवा भर दो या 35 हवा भर दो 38 भर दो तो वो PSI फॉर्मिट पर ही होती है फिर भी अगर आप किसी वज़े से KPA या BAR फॉर्मिट पर रखना चाहते हैं तो यहां से आप इसकी यूनिट्स को change कर सकते है तो यह होगा इसमें यूनिट्स के बार चलिए वापस बैक चलते हैं और इसके नीचे जब देखेंगे तो यहां पर देखेंगे तो यहां पर देखेंगे इसमें reset का option है जो भी चीज़े मैंने यहां पर अपने साब से customize की है अगर इसको वापस factory reset पर लाना चाहते हैं तो यहां पर देखेंगे तो यहां पर देखेंगे तो दोस्तों आपने यह वीडियो पूरा देखा और जितनी भी इन्फॉर्मेशन वेन्यू के एस ओन्वर्ड से डिजिटल मीटर पर आती हैं सारी चीज़े मैंने आपको बताई अब दोस्तों आप बताईए आपको सारी चीज़े पता थी या इस वीडियो को देखने के बाद कुछ नई चीज़े पता लगी है हमारे comment section पर जरूर बताईएगा मेरे इस तरीके के वीडियो अगर आपके लिए helpful रहते हैं तो दोस्तो कार दुनिया को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कर दीजेगा मिलते हैं बहुत ही जल अपने नए रिव्यू के साथ अपता के लिए अपना रखिए ख्याल थैंक्यू